हेलो दोस्तों, ऑफिस गुरुजी स्मार्ट क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक्सेल की स्प्रेडशीट टेस्ट सीरीज की हमारी ये ग्यारहवीं वीडियो है और आज इस वीडियो में हम सैंपल टेस्ट टेन को सॉल्व करेंगे। अगर आपने भी Punjab and Haryana high court में स्टेनो या फिर क्लर्क की पोस्ट के लिए अप्लाई किया हुआ है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको स्प्रेडशीट टेस्ट को सॉल्व करने में आसानी होगी। तो वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होगा, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा जरूर देखिएगा ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो उसके। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है इस वीडियो में वो है draw a table with border and enter the following data exactly. तो हमें क्या करना है, सबसे पहले एक्सेल में जो हमें यहाँ पे टेबल दिया हुआ है इसको हमें एज इट इज़ एक्सेल के अंदर क्रिएट कर लेना है और जो हमें यहाँ पे डाटा मिला है उसको एज इट इज़ हमने फिल कर लेना है। डाटा फिल करते समय अपने ध्यान रखना है कि जो टेक्स्ट आपका स्मॉल लेटर में उसको स्मॉल में ही फिल करना है और जो कैपिटल लेटर में उसको कैपिटल में ही फिल करना है। और जो आपको अलाइनमेंट यहाँ पे दी गई है कॉलम्स की लेफ्ट राइट सेंटर वगैरह, उसी अलाइनमेंट में आपने एक्सेल में डाटा को फिल करना है। तो मैं फटाफट से इस डाटा को एक्सेल में फिल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने डाटा को फटाफट से एक्सेल में फिल कर लिया है। तो यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले सीरियल नंबर है, फिर एम्प्लॉय का नेम है, फिर उसकी डेट ऑफ बर्थ है, फिर बेसिक पे है। अब इसके बाद हमें इन्हीं चार कॉलम्स को लेके आगे चलना है। बेसिकली तीन ही कॉलम है क्योंकि एक कॉलम तो सिर्फ सीरियल नंबर का ही है। तो उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है calculate D A at the rate one sixty five percent and H R A at the rate twenty percent of the basic pay. यानी कि ये हमारे पास बेसिक पे है, इसमें से हमें एक सौ पैंसठ परसेंट पहले डी ए कैलकुलेट करना है, उसके बाद twenty percent H R A calculate करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे डी ए और ब्रैकेट में हम लिख देंगे 165 परसेंट और एंटर मार देंगे और साथ में हम यहाँ पे कर देंगे एच आर ए, ब्रैकेट में हम लिख देंगे 20 परसेंट। आप ब्रैकेट में लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, अगर नहीं लिखना चाहे तो नहीं भी लिख सकते हैं। फिर हम इन दोनों को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और ऊपर बॉर्डर पे जाएंगे और यहाँ से इसको बॉर्डर लगा देंगे। अब हमें क्या करना है, एक सौ पैंसठ परसेंट यानी कि one sixty five percent D A calculate करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू प्रेस करेंगे, उसके बाद बेसिक पे वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, फिर मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे और फिर लिखेंगे 165 परसेंट और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर जो हमारा डीए है वो आ जाएगा। अब हम इसको नीचे ड्रैग कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर ये बात आती है कि जो आपने नए कॉलम्स क्रिएट किए हैं उनको अपने लेफ्ट में अलाइन करना है, राइट में करना है या सेंटर में करना है। तो अगर आपको क्वेश्चन पेपर में कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस मिलती हैं अलाइनमेंट से रिलेटेड तो आप उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कीजिएगा, नहीं तो जो बाय डिफॉल्ट आपकी एक्सेल शीट के अंदर अलाइनमेंट सेट होगी आप उसी को आगे लेके चलिएगा। तो हम क्या करेंगे, जैसे बाकी सभी ऊपर हमारे हेडर बोल्ड है तो हम इसको भी यहाँ से बोल्ड कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास डीए कैलकुलेट हो चुका है। अब हमें एच आर ए भी कैलकुलेट करना है। तो हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू लगाएंगे, बेसिक पे को सिलेक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, ट्वेंटी परसेंट लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा एच आर ए भी कैलकुलेट हो जाएगा।
तो हम इसको नीचे पकड़ के ड्रैग कर देंगे सेल को, तो हमारा सभी एम्प्लॉयज़ का यहाँ पे एच आर ए कैलकुलेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे जो दोनों कॉलम्स थे वो क्रिएट हो गए और हमारा डी ए और एच आर ए कैलकुलेट हो गया। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कैलकुलेट ग्रॉस सैलरी, जिसमें हमें बेसिक पे, डी ए और एच आर ए को आपस में टोटल करना है। तो हम क्या करेंगे, एक और यहाँ पे कॉलम क्रिएट करेंगे और उसका नाम रखेंगे ग्रॉस सैलरी। इस कॉलम को भी हम यहाँ से बॉर्डर लगा देंगे, ठीक है। इसको थोड़ा सा ड्रैग कर देंगे ताकि ये इसकी अलाइनमेंट सही हो जाए। अब हमें क्या करना है, इसको हम यहाँ से पहले बोल्ड कर देंगे। अब हमें ग्रॉस सैलरी कैलकुलेट करनी है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू प्रेस करेंगे। हमें क्या करना है, हमें बेसिक पे फिर प्लस लगाएंगे डीए, फिर प्लस लगाएंगे और एचआरए, इन तीनों को टोटल करना है। तो टोटल करके हम एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा टोटल आ जाएगा। अब यही फॉर्मूला सभी पर पेस्ट कर देंगे तो सभी एम्प्लॉयज़ का यहाँ पे टोटल आ जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कैलकुलेट इनकम टैक्स। तो इनकम टैक्स की भी यहाँ पे हमें स्लैब्स दी गई हैं, चार स्लैब है हमारे पास यहाँ कि अगर तो सैलरी पच्चीस हज़ार या उससे कम है तो फाइव परसेंट हमें कैलकुलेट करना है, लेकिन अगर सैलरी पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है और तीस हज़ार से कम है तो आठ परसेंट कैलकुलेट करना है, और अगर सैलरी तीस हज़ार से ज़्यादा है लेकिन पैंतीस से कम है तो ट्वेल्व परसेंट, और अगर पैंतीस हज़ार से ज़्यादा है तो पंद्रह परसेंट कैलकुलेट करना है। तो बहुत ही ईजी है दोस्तों। अब इनकम टैक्स हमें कैलकुलेट करना है ग्रॉस सैलरी पे, ना कि बेसिक पे। तो क्या करेंगे, इज इक्वल टू लगाएंगे, फिर हम लगाएंगे इफ़ का फार्मूला, इफ़ लिखेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले ग्रॉस सैलरी वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो पहली कंडीशन है कि अगर ग्रॉस सैलरी पच्चीस हज़ार या फिर उससे कम है तो फाइव परसेंट कैलकुलेट हो। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम लगाएंगे लेस देन और इक्वल टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन आ गई। अब हमें देनी है कि वैल्यू इफ़ ट्रू, कि अगर हमारी ये फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो जाती है कि अगर सैलरी पच्चीस हज़ार या उससे कम है तो फिर हमें कितना इनकम टैक्स कैलकुलेट करना है। तो हम यहाँ पे फिर से ग्रॉस सैलरी को सिलेक्ट करके मल्टीप्लाई का साइन लगा के लिखेंगे फाइव परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी ये कंडीशन हो गई। अब हमें लगानी है दूसरी कंडीशन, हम तो फिर से इफ़ लगाएंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे। अब हमारी जो सेकंड कंडीशन है वो है कि अगर सैलरी पच्चीस और तीस हज़ार के बीच में हो तो आठ परसेंट। तो फिर अब यहाँ पर हम फिर से ग्रॉस सैलरी वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, फिर लेस देन का साइन लगाएंगे और इक्वल टू लगाएंगे थर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर अगर हमारी ग्रॉस सैलरी तीस हज़ार या उससे कम है लेकिन पच्चीस हज़ार से ज़्यादा है तो हमारा जो इनकम टैक्स है वो कैलकुलेट होगा। यहाँ पर हम ग्रॉस सैलरी को सिलेक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे और लिखेंगे एट परसेंट, यानी कि हमें एट परसेंट ही कैलकुलेट करना है। फिर से कोमा लगाएंगे तो हमारी जो थर्ड कंडीशन है वो है थर्टी फाइव थाउजेंड की। तो हम फिर से इफ़ का फॉर्मूला लगाएंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे, फिर से ग्रॉस सैलरी को सिलेक्ट करेंगे और लिखेंगे अगर ग्रॉस सैलरी कम है या फिर बराबर है थर्टी फाइव थाउजेंड के तो क्या है ट्रू वैल्यू के अंदर? फिर से ग्रोस सैलरी को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन लगा के लिखेंगे ट्वेल्व परसेंट, क्योंकि पैंतीस हज़ार या उससे कम होगी और तीस हज़ार से ज़्यादा होगी तो बारह परसेंट है। फिर से हम यहाँ पे कोमा लगाएंगे। अब यहाँ पर हम एक और इफ़ नहीं लगाएंगे क्योंकि हमारी तीनों कंडीशन अगर ट्रू हो जाती है तो वैल्यू हमें इन तीनों में ही चाहिए, लेकिन अगर ये तीनों कंडीशंस हमारी ट्रू नहीं होती है तो हमें एक फॉल्स कंडीशन के लिए यहाँ पर वैल्यू देनी है और वो होगी हमारी डायरेक्टली पंद्रह परसेंट की कंडीशन। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्रोस सैलरी को सिलेक्ट करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगा के लिखेंगे पंद्रह परसेंट। अब यहाँ पे इफ़ को काउंट कर लीजिए आप, एक दो तीन, यानी कि तीन इफ़ लगे हैं तो हम तीन बार ब्रैकेट को बंद करके एंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर हमारा इनकम टैक्स भी कैलकुलेट होके आ चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, नीचे ड्रैग कर देंगे और बाकी जितने सभी सेल हैं सबका इनकम टैक्स यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं आपको एक रैंडमली चेक करके दिखा देता हूँ कि जैसे ये फोर्टी थ्री थाउजेंड है, ये थर्टी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है। तो मैं आपको एक बार यहाँ से इसका चेक करवा देता हूँ। यहाँ से फोर्टी थ्री थाउजेंड को मैं सिलेक्ट करूँगा, मल्टीप्लाई लगाऊंगा और यहाँ से पंद्रह परसेंट हम कैलकुलेट करेंगे क्योंकि थर्टी फाइव से ज़्यादा तो पंद्रह परसेंट ही कैलकुलेट करना था। ये लीजिए सेम वैल्यू आई है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा फॉर्मूला लगा है बिल्कुल सही लगा है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, calculate age of each employee and also calculate bonus whose, यानी कि हमें एम्प्लॉयज़ की एज को कैलकुलेट करना है और जिस एम्प्लॉय की एज तीस साल या फिर उससे कम है तो उसको पच्चीस सौ रुपये बोनस देना है, और जिस एम्प्लॉय की एज तीस से ज़्यादा है लेकिन पैंतीस से कम है उसको पैंतीस सौ रुपये बोनस देना है, और जिस एम्प्लॉय की एज पैंतीस से ज़्यादा है उसको चार हज़ार बोनस देना है। तो चलते हैं दोस्तों अपना एक्सेल पे। तो यहाँ पर अब हम एक और कॉलम बनाएंगे एज का। अब अगर आप ऐसे कैलकुलेट करने बैठोगे कि यार नाइनटीन एटी थ्री का बर्थ है और अब चल रहा है दो हज़ार इक्कीस, तो टोटल थर्टी एट ईयर्स हो गए, तो ऐसे आपका कैलकुलेशन भी सही नहीं आएगी और आपको टाइम भी बहुत लगेगा। तो यहाँ पे आपने एक सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है। आपने क्या करना है, सबसे पहले इज इक्वल टू प्रेस करना है और उसके बाद टाइप करना है डेटेड इफ, फिर ब्रैकेट को स्टार्ट करना है। उसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले हमें स्टार्ट डेट यानी कि डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, फिर कोमा लगाना है, फिर हमें देनी है आज की डेट। तो आज की डेट हम यहाँ पे कैसे देंगे, यहाँ पर हम टुडे का फॉर्मूला लगाएंगे, तो उसके लिए लिखेंगे T O D A Y today, bracket start and close, फिर कोमा लगाएंगे। अब यहाँ पर हमें यूनिट देनी है कि हम ईयर में चाहते हैं मंथ में चाहते हैं, तो हम क्या करें, यहाँ पे ईयर में चाहिए तो हम डबल कोट्स में लिखेंगे कैपिटल लेटर में वाई, फिर डबल कोट्स को बंद करके ब्रैकेट को भी बंद करके एंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर हमारी एज कैलकुलेट होके आ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले को नीचे ड्रैग कर देंगे तो बाकी सभी एम्प्लॉयज़ की भी यहाँ पर एज आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, बोनस भी कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक और कॉलम बनाएंगे बोनस का।
ठीक है, और इसको भी हम यहाँ से सिलेक्ट करके बॉर्डर लगा देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर भी बिल्कुल इनकम टैक्स के जैसा ही फॉर्मूला लगेगा, तो मैं फटाफट से यहाँ पे इफ़ का फॉर्मूला लगा देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, पहले इज इक्वल टू प्रेस करेंगे, फिर लिखेंगे इफ़, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे, फिर हम क्या सेलेक्ट करेंगे यहाँ से एज को, और चेक करेंगे कि अगर एज कम है या फिर बराबर है थर्टी के, यानी कि अगर एज थर्टी या थर्टी से कम है तो फिर हमें क्या वैल्यू चाहिए ट्रू में, हमें चाहिए पच्चीस सौ। ठीक है, फिर से इफ़ लगाएंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे, फिर से एज को सिलेक्ट करेंगे, और अब हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखना है अगर एज कम है या फिर बराबर है थर्टी फाइव के, तो फिर हमें ट्रू वैल्यू क्या चाहिए, पैंतीस सौ। ठीक है दोस्तों, अब जो थर्ड कंडीशन है कि अगर एज पैंतीस से ज़्यादा है तो कितनी चाहिए, चार हज़ार। तो हमें यहाँ पे फिर से इफ़ लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ एल्स पार्ट में लिख देंगे फोर थाउजेंड, और यहाँ पे दो इफ़ लगे तो दो बार क्लोज करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 35 से ज़्यादा है एज, तो यहाँ पे 4000 ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो चुका है। अब अगर हम इसको पकड़ के नीचे ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि 30 से कम है 2500, 30 है तब भी 2500, यहाँ पे 30 से कम है 2500, यहाँ पे 35 से ज़्यादा है 4000, यहाँ पे 30 से कम है 2500, यहाँ पे 35 से ज़्यादा है 4000। तो यहाँ पर हमारा बोनस भी कैलकुलेट होके आ चुका है, इसको भी हम बोल्ड कर देंगे। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कैलकुलेट नेट सैलरी, जिसमें हमें ग्रॉस सैलरी में से इनकम टैक्स को लेस करना है, फिर बोनस को ऐड करना है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक और कॉलम बनाएंगे नेट सैलरी, इसको भी सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से बॉर्डर लगाएंगे। अब इज इक्वल टू प्रेस करेंगे। अब सबसे पहले क्या करना है, gross salary minus income tax और प्लस लगाएंगे बोनस, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमारी नेट सैलरी आ जाएगी। नेट सैलरी को भी हम यहाँ से बोल्ड कर देंगे और इस फॉर्मूले को पकड़ के नीचे ड्रैग कर देंगे तो बाकी सबकी भी नेट सैलरी आ जाएगी। अब लास्ट क्वेश्चन बचा है, start the table from column D and row six.
तो दोस्तों ये रहा हमारा कॉलम डी और ये रही हमारी रो सिक्स, यानी कि हमें डी सिक्स सेल नंबर से इस टेबल को स्टार्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले टेबल को सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल एक्स प्रेस करेंगे कट के लिए, फिर हम सेल नंबर डी सिक्स को सिलेक्ट करेंगे और कीबोर्ड से कंट्रोल we यानी कि पेस्ट की कमांड को चला देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमारा जो टेबल है वो अब कॉलम डी और रो सिक्स से स्टार्ट हो चुका है, यानी कि डी सिक्स से। आप ऊपर नेम बॉक्स में भी चेक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सेल का नाम डी सिक्स आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इस टेबल को एडजस्ट कर देंगे, इसकी विड्थ वगैरह को कम या ज़्यादा करके।
तो दोस्तों अब यहाँ पर हमारे सभी कॉलम्स और रोज ऑटो फिट हो चुके हैं। तो होपफुली आपको इस वीडियो के अंदर दी गई जानकारी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।